स्वागत है, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki, और Kahani Kursi Ki में हम बात कर रहे हैं विपक्षी इंडिया अलायंस की स्ट्रैटेजी की। अब 31 और 1 तारीख को मुंबई में मुलाकात होनी है, वहां संयोजक कौन बनेगा इस पर फैसला होना है। एक लोगो जो है वो जारी किया जा सकता है। rahul gandhi का रोड शो होगा मुंबई में, उसी बैठ वहां इंडिया अलायंस की बैठक के बाद, उस पर भी खूब राजनीति होगी। ये तमाम मुद्दे, उन मुद्दों पर हम चर्चा कर रहे हैं। विजय जी, मैं आपके पास आऊं एक बार, जरा देवेंद्र से एक खबर हम ले लें। देवेंद्र, यूपी को लेकर के अखिलेश यादव का दावा यह है कि मैं नंबर एक जो सीटें हम जीते, अखिलेश यादव 5 सीटें जीते थे और जिन सीटों पर वो नंबर 2 रहे, यही संख्या अगर आप जोड़ लें तो नंबर 1 वाली 1 सीट, नंबर 2 वाली 31 सीट, कुल 36 सीट। तो ऐसा ही दावा मायावती जी का है, उनकी वो 10 सीटों पर जीती हुई हैं, 27 सीटों पर वो नंबर 2 रही हैं, वो कहेंगी 37 सीटों पर मेरा दावा है।
और सौरभ, जो आकलन है वो ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि मायावती भले ही इस प्रकार के संकेत आगे दे दें, लेकिन अंततः वो गठबंधन में नहीं जाएंगी। और पिछले दिनों आपने देखा कि जिस प्रकार से उन्होंने ये बताया कि दूसरे लोग हमारे वोट ले लेते हैं लेकिन अपना वोट हमें ट्रांसफ़र नहीं कराते हैं, तो ऐसी स्थिति में इस बात की संभावना कम जताई जा रही है कि ऐसा कुछ होगा कि मायावती उस गठबंधन में चली जाएँ। और लेकिन बहुत फ़र्क पड़ेगा इस बात पर कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना जैसे राज्यों के बाद जो माहौल बनता है देश का वो कैसा बनता, बनता है, या उत्तर प्रदेश का जो माहौल बनता है वो किस प्रकार का बनता है, वहाँ पर मायावती शायद अपने अंतिम पत्ते खोलें। लेकिन इस बात की संभावना कम है कि पिछली बार की तरह इस बार भी वो गठबंधन में जाएंगी। लेकिन अगर वो जाती हैं तो इसमें कोई दो राय नहीं कि सीटों को लेकर तो जो खींचतान होगी वो होगी, लेकिन वो जो चुनौती होगी सौरभ, कम से कम दो जोन में वो गंभीर चुनौती बीजेपी के लिए होगी। हालांकि वो इतनी गंभीर नहीं होगी क्योंकि पिछले 2019 के इलेक्शन में आपने देखा, लेकिन ईस्टर्न यूपी की बात कर लें उसमें सीट के हिसाब से आप समझ सकते हैं, जैसे गाजीपुर में समाजवादी पार्टी और बीएसपी के तीन कोर वोट को आप जोड़ दें, यादव, मुस्लिम और दलित, तो वो अपने आप में सत्तावन फीसदी हो जाता है। और ऐसी कई सीटें पूर्वांचल में हैं, इसके अलावा पश्चिम उत्तर प्रदेश में जहां पर मुस्लिम वोटों का बंटवारा हो जाता था वो नहीं हो पाएगा, तो वहां पर बीजेपी के लिए एक चुनौती ज़रूर आएगी अगर वो तीनों साथ जाते हैं तो। लेकिन इस बात की संभावना कम जताई जा रही है कि मायावती वैसा जाएंगी, और अगर वो चली भी जाती हैं तो वो फ़र्क सिर्फ यही पड़ेगा कि पाँच, सात या दस सीटों पे गंभीर चुनौती मिल जाएगी। बीजेपी का अपना जो आकलन है उसमें बहुत ज़्यादा कोई गंभीर चुनौती उधर से आ जाए कि फिफ्टी फिफ्टी जैसी स्थिति उत्तर प्रदेश में हो जाए, ये आकलन किया नहीं जा रहा और वैसा ग्राउंड पर भी लगता नहीं।
ठीक,
मायावती के हिसाब से भी देखें तो पिछले कुछ सालों में लगातार एक तरह से वो निष्क्रिय ही रही हैं, सिर्फ एक जाति विशेष का जो वोट है वही उनके साथ अभी तक इंटैक्ट है। ऐसे में इतने कम समय में कितना कुछ कर, कर पाएंगी वो, क्या कुछ वो करना चाहेंगे, सब कुछ निर्भर करेगा इस बात पर कि विधानसभा के जो नतीजे आते हैं उसके बाद उत्तर प्रदेश का माहौल कैसा बनता है।
तो आप कह रहे हैं कि कि मायावती इस अलायंस का हिस्सा बने, इसकी उम्मीद कम है, और दूसरा वो अगर बन भी जाती हैं तो कुछ एक सीटों पर चुनौती बीजेपी के लिए बढ़ेगी, लेकिन बहुत ज़्यादा कोई परेशानी नहीं होगी।
सौरभ?
मलूक नागर को आपने सुना ही था, जो बसपा के सांसद थे, वो कह रहे थे कि मायावती जी को आकर के मनाया जाए, मनाया जाए मतलब फिर अब मनाने आ रहे हैं तो मतलब फिर वो आप टॉप कैंडिडेट होंगी।
प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री।
फिर वो आ, मायावती जी के अलावा के, के बिना इस अलायंस का आपको कोई मतलब नजर आता है यूपी में? क्या अलायंस कहना चाहिए?
नहीं, अलायंस को मायावती जी आती हैं तो वो मजबूत अलायंस होगा। और जो सीटों की आप बात करें ना, उसमें बहुत बड़ा कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि यदि छत्तीस सीटें उनकी देख लें हम, पाँच और इकतीस समाजवादी पार्टी की और छत्तीस सीटें इनकी, सैंतीस सीटें, तो बहत्तर तिहत्तर सीटें, और बाकी बचती है सात सीटें।
जी सैंतीस सीटें,
इससे ज़्यादा सीटें तो कांग्रेस को नहीं चाहिए, जेडीयू को भी नहीं, जो आर क्या नाम है आरएलडी, उसको भी नहीं है।
आरएलडी,
तो कोई सीटों मतलब वो दो चार सीटें तो कम ज़्यादा,
कांग्रेस भी, कांग्रेस को भी आप मान रहे हैं, सात सीटों में दो तीन, भाई जयंत चौधरी तीन चार सीटें चाहेंगे।
मतलब सात सीटें जीत नहीं, मैं कह रहा हूँ तो वो बिल्कुल एग्जैक्ट ऐसा नहीं हो जाएगा ना कि सैंतीस की सैंतीस वो ले ले और छत्तीस की वो ले ले, तो कोई ऐसा नहीं होगा। मायावती के जाने से गठबंधन को फायदा होगा। मायावती अगर गठबंधन में नहीं जाती हैं तो मायावती जी का काफ़ी वोट जो है बीजेपी के पास आ जाएगा, वो फिर वो नॉन बीजेपी पार्टीज के साथ नहीं जाएगा। ये अभी तक का ट्रेंड रहा है, तो उससे फायदा होगा बीजेपी को कि मायावती जी का जो वोट है नॉन जाटा भी और जा, जाटा भी, वैसे भी काफ़ी वोट उनका शिफ्ट हो गया बीजेपी के लिए, तो वो एक बड़ा फायदा।
नहीं, माया मायावती अलायंस में नहीं जाएंगी, लेकिन चुनाव तो लड़ेंगी,
चुनाव लड़ेंगी तो भी उसमें से ज़्यादा वोट फिर बीजेपी के पास जाएगा, अपना वोट, क्योंकि मायावती फिर अकेली कोई ताकत के तौर पर नहीं निकल कर आ रही है।
उनका अपना वोट।
जैसे देवेंद्र ने भी कहा कि वो पिछले काफ़ी समय से तो एक्टिव ही नहीं है पॉलिटिक्स के तरह से उत्तर प्रदेश में, तो उनका वोट जो वो समझ रहे हैं कि जो पूरा बंच है या 12 परसेंट है 15 परसेंट है वोट आ जाएगा, वो नहीं आएगा।
हम्म
उसमें से काफ़ी वोट बीजेपी को शिफ्ट होगा अगर मुस्लिम वोट को छोड़ दिया जाए तो। लेकिन गठबंधन में जाती है तो थोड़ा सा एक चैलेंज हो सकता है, लेकिन ये ठीक बात है कि 10-15 सीटों से ज़्यादा पर कोई बहुत बड़ा चैलेंज भारतीय जनता पार्टी को वहाँ मिलेगा ऐसा नहीं है। मायावती जी जाएँ तो भी, मायावती जी नहीं जाएँ तब भी। पहली बात जी।
ठीक है, अब जी प्लीज।
दूसरी बात, नीतीश कुमार जी को लेकर बहुत चर्चा हुई है और जो चर्चा देवेंद्र जी ने कही स्टेट्स की जो बात कही, मैं उसमें कह रहा हूँ कि दो स्टेट्स और महत्वपूर्ण हैं एनडीए के लिए। उसमें है बिहार। बिहार में एनडीए को सबसे बड़ा नुकसान होगा क्योंकि जेडीयू उनके साथ था, जेडीयू अब उनके साथ नहीं है। 16 सीटें जेडीयू की थी एनडीए में पिछली बार, मतलब जब 2019 में, तो वो 16 सीटें नहीं है। जेडीयू को 16 सीटें नहीं मिले, मिले कुछ भी हो, लेकिन वो भारतीय जनता पार्टी को मिलने वाली नहीं है। वो ज़्यादा से ज़्यादा शिफ्ट आरजेडी में होंगी सीट वहाँ पर बिहार में। दूसरा महाराष्ट्र में भी, महाराष्ट्र में शिवसेना बीजेपी का जो बड़ा अलायंस था, वहाँ बड़ा नुकसान भारतीय जनता पार्टी को होगा क्योंकि जो शिवसेना टूटा हुआ स्प्लिट ग्रुप और अजीत पवार जो एनसीपी का स्प्लिट ग्रुप है वो उसकी भरपाई नहीं कर सकता, तो भरपाई नहीं होगी।
आए हैं। नहीं, अजीत पवार के आने के बाद भी भरपाई नहीं हो रही।
तो महाराष्ट्र और जो बिहार है वो एनडीए का नुकसान वाले स्टेट में
चलिए ठीक है, ठीक है। और ये दोनों वो राज्य हैं जो जिनकी चर्चा विजय जी ने की है, जहां पर ऑपोजिशन का अलायंस ऑलरेडी है, तो वहां कोई उनको नई कवायद नहीं करनी है, वहां कोई बहुत बड़ा खींचतान वाला मसला भी नहीं है, क्योंकि वो एक, एक काफी लंबे समय से काफी लंबे से समय से एक गठबंधन की शक्ल में वहां पर हैं।
बना हुआ है। जी
आप बिहार को लेकर बोलना चाह रहे हैं?
देखिए देखिए बिहार में पिछली दफ़ा भारतीय जनता पार्टी को 16 सीटें आई थी, ठीक है। 16 सीटों में 14 ऐसी सीटें थी जहां भारतीय जनता पार्टी 50 प्रतिशत से ज़्यादा मतों से जीती है। मात्र दो ऐसी सीटें थी, एक रामकृपाल यादव की सीट और एक अश्विनी चौबे जी की, लालमुनि चौबे जी की। ये दो सीटें अश्विनी चौबे की दो सीटें ऐसी थी जहां पर भारतीय जनता पार्टी को सैंतालीस प्रतिशत, अड़तालीस प्रतिशत वोट मिले थे। तो भारतीय जनता पार्टी बहुत बड़े नुकसान में रहेगी बिहार में, मुझे ऐसी संभावना दूर दूर तक नहीं दिख रही।
नहीं नहीं, मैं बीजेपी के नुकसान की बात ही नहीं कर रहा, मैं एनडीए के नुकसान की बात कर रहा हूँ।
मैं दूसरा मैं उस पर आता हूँ, नहीं नहीं मैं
बीजेपी का नुकसान नहीं हो रहा वहां।
हम्म
दूसरा दूसरे पर आता हूँ। जो बाकी सीटें जीती थी, जिसको जिसको आप कहते हैं जेडीयू को जो सीटें मिली थी, मूलतः जेडीयू के पार्लियामेंट्रियन से यदि आप बात करके देखें पिछली दफा चुनाव में, वो कहते थे हम नरेंद्र मोदी का पोस्टर लगा के रातों रात जीते हैं। नीतीश कुमार की हैसियत के आधार आधार पर नीतीश कुमार जेडीयू को भी इतनी सीटें नहीं आई थी, वो भारतीय जनता पार्टी का ही कमाल था, नरेंद्र मोदी का कमाल था खास करके वो सीटें आई थी,
हम्म भाई जे, वो सही कि जो जेडीयू का आदमी जीता वो भी तो मोदी के नाम पे जीता ना।
मोदी के नाम पर जीता।
लेकिन इस बार उसको आरजेडी का सपोर्ट मिलेगा ना, बीजेपी का सपोर्ट नहीं मिलेगा, आरजेडी का सपोर्ट। और आरजेडी बिहार की सबसे मजबूत पार्टी है, इसको आप मानकर चलिए,
जिस इलाके में
हम्म
देखिए, जिस जिस
इसको आप इग्नोर मत कीजिए। लालू यादव को आप जेल भेज दें, नहीं भेजें, लालू यादव करें ना करें, लेकिन आरजेडी ने नहीं, मुझे नहीं पता जो चर्चा चल रही है कि क्या होगा कि क्या नहीं होगा, लेकिन आरजेडी एक मजबूत पार्टी है और आरजेडी के भरोसे ही जेडीयू चल रही है।
लालू यादव जेल जा रहे हैं क्या? ठीक है,
नीतीश जो बार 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 हम बात करें ना नीतीश कुमार जी के संयोजक होने की, एक तो वो अनऑफिशियल संयोजक हैं ही, सूत्रधार हैं ही, कांग्रेस के इनिशिएट पर उन्होंने ये सारा काम शुरू किया, लेकिन अब ऑफिशियली वो बनेंगे कि नहीं बनेंगे, लेकिन मुझे लगता है कि यदि वो संयोजक बन गए ऑफिशियली तो कहीं ऐसा ना हो कि ये जो पूरा गठबंधन है उन्हें वो मार्गदर्शक मंडल में पहुंचा दे, कहे कि अब आप संयोजक हो गए, आप नेतृत्व कीजिए इसको।
ठीक है।
ये खतरा भी है।
अच्छा, बिहार को लेकर के आप दोनों ने आप संशय जाहिर किया, एक बार देवेंद्र से हम बात कर लें, हमारे पॉलिटिकल एडिटर होने के अलावा बिहार के निवासी भी हैं, तो बिहार में क्या वाकई एनडीए का ग्राफ नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है आज के हालात में देवेंद्र?
नहीं नहीं, लेकिन
और सौरभ, दो चीज़ें। पहली बात तो ये कि जैसे बिहार और महाराष्ट्र की बात ऑलरेडी इंडिया अलायंस गठबंधन से पहले ही की स्थिति है, वो उसमें अलायंस के बाद कोई बहुत बदलाव नहीं आ रहा है। दूसरी चीज़ की बिहार की अगर बात करें तो एनडीए के हिसाब से इसमें कोई दो राय नहीं है और बिहार का कोई भी नेता हो, चाहे बीजेपी का हो या सामने वाले पार्टी का हो, अपोजिशन का हो, वो ये बताएगा कि एनडीए जिन सीटों पे, उनतालीस सीटों पे पिछली बार जीत हासिल हुई थी, उसमें तो कमी आनी ही आनी है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन बीजेपी की जो मौजूदा सीटें हैं इसमें कम से कम पाँच से छः सीटों का इजाफा हो जाएगा। सौरभ, कई सारी सीटें ऐसी हैं जिसे आप सीधे सीधे काउंट कर सकते हैं, जैसे सिवान की बात कर लें आप, छपरा में थोड़ा कठिन स्थिति रहेगी, महाराजगंज की बात कर लें, पटना में पटना साहिब की बात कर लें, ये एकदम बीजेपी के लिए सेफ़ सीट है। पाटलिपुत्र ग्रामीण जो सीट है वहाँ पर बहुत चुनौती रहेगी रामकृपाल यादव के लिए, पिछले चुनाव में भी थी। आरा बक्सर की अगर बात करें तो ये दोनों ही सीटें बहुत आसानी से बीजेपी के लिए रहेंगी। मोतिहारी की बात करें तो बीजेपी के लिए आसानी से रहेगी, बेतिया की बात करें तो बीजेपी के लिए आसानी से रहेगी, दरभंगा की बात करें तो बीजेपी के लिए आसानी से रहेगी। ये सारी वो सीटें हैं जहां पर बीजेपी बहुत आसानी से जीतेगी उस गठबंधन के बावजूद। लेकिन ओवरऑल एनडीए गठबंधन की बात करें तो वहां पर निश्चित तौर पर कमी आएगी, क्योंकि इनके जो सहयोगी हैं वो उस प्रकार से वोट लाने में सफल नहीं हो पाएंगे जिस प्रकार का अपोजिशन का है। जैसे आरजेडी की अगर बात करें सौरभ, सबसे बड़ी ताकत है भाई बिहार बीजे बिहार में वो पॉलिटिकल पार्टीज में, इंक्लूडिंग बीजेपी। बीजेपी, जेडीयू, आरजेडी तीनों की तुलना करें तो वोट बैंक के हिसाब से आपको आरजेडी सबसे ज़्यादा मजबूत स्थिति में इस लिहाज से दिखेगी कि उनका जो एमवाई समीकरण है वो तो इंटैक्ट है ही, इसके अलावा जाति विशेष को टिकट देकर वहाँ पे उस जाति विशेष के वोट में सेंधमारी करेंगे।
जी जी।
कई सारी सीटें ऐसी हैं जैसे माले की सीटें, माले का जहाँ पर वोट बैंक है वो वोट बैंक भी उनके साथ जुड़ेगा। कांग्रेस पार्टी कुछ कुछ जगहों पे अच्छा करेगी ही। तो एनडीए गठबंधन के लिहाज से संख्या में कमी आएगी क्योंकि ऑलरेडी संख्या बहुत ज़्यादा है, लेकिन बीजेपी के लिहाज से जितनी सीटें बीजेपी की हैं उसमें पाँच से सात सीटों का इजाफा ही होगा, उसमें कमी नहीं आएगी। सौरभ?
अरे अब एक खबर क्योंकि ये भी आई कि अरविंद केजरीवाल भी अब बिहार का चुनाव लड़ेंगे। बिहार का चुनाव 24 में, अब 24 में लड़ते हैं में बिहार में ये पता नहीं कि 25 का तो कह रहे मैं लड़ूंगा। तो एक बार अरविंद केजरीवाल से मैंने इंटरव्यू में ये सवाल पूछा था, बात हुई थी कि बिहार में आप लोग क्यों नहीं उतरते, तो उन्होंने कहा था हमारी हमारी पार्टी के पास कोई चेहरा नहीं है, हमारे पास कोई फेस नहीं है।
आप प्रेरणा से वो लड़ रहे हैं चुनाव।
अब मेरी प्रेरणा ये है या नहीं ये तो पता नहीं, लेकिन उनको शायद चेहरा मिल गया हो कि तभी वो ये चुनाव लड़ रहे हैं। अरविंद केजरीवाल बिहार की राजनीति में एंट्री करना कर सकते हैं देवेंद्र, क्या वहां पर उनके लिए आपको लगता है कोई जमीन है?
अब बिल्कुल नहीं सौरभ, दूर दूर तक कोई संभावना नहीं नजर आएगी अरविंद केजरीवाल के लिए कि वहां पर जाकर बिहार में कुछ कर पाएँ। बिहार का एक सिंपल सा इक्वेशन सौरभ ये रहता है कि बिहार में जो तीन प्रमुख दल हैं उन तीन दलों में से दो दल जिस तरफ होते हैं उसकी जीत होती है, लेकिन फर्क लोकसभा चुनाव में इस लिहाज से पड़ जाता है क्योंकि नरेंद्र मोदी जो फैक्टर जब वहाँ पर शामिल होता है तो वहाँ पर चीज़ें बदलती हैं। अन्यथा मजबूती के लिहाज से बीजेपी, जेडीयू, आरजेडी पूरा आप हिस्ट्री उठा के देखें, इन तीन में से दो जहां रहते हैं वो बहुत आसानी से अपने पक्ष में नतीजे कर लेते हैं। नरेंद्र मोदी की एंट्री निश्चित तौर पे उस तस्वीर को बदलेगी, लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं बदल सकती कि वो एक तरफा हो जाए। और बीजेपी का भी कोई भी रणनीतिकार सौरभ इस बात को नहीं वो कहेगा कि एनडीए की पिछली जितनी सीटें थी हमारी उतनी आ जाएंगी, या अरविंद केजरीवाल जैसा फैक्टर कुछ काम कर सकता है।
हम्म हम्म
अब प्रशांत किशोर को लगातार देख रहे हैं, बहुत माहौल बनाने की कोशिश करते हैं और जिस प्रकार की राजनीति अरविंद केजरीवाल करते हैं, प्रशांत किशोर उससे शायद ज़्यादा बेहतर तरीके से, ज़्यादा बेहतर मैं इस लिहाज से कह रहा हूँ कि बिहार के सेंटीमेंट को जोड़ते हुए उस माहौल को आगे बढ़ा रहे हैं, फिर भी वो सिर्फ कहने की बातें होती हैं, ग्राउंड पर उसका कोई असर नहीं होना है।
ठीक बात है। एक कमेंट जरा अकाली दल को लेकर के हमें और बात करनी चाहिए।
सौरभ?
अकाली दल के बारे में ये कहा गया कि वो बीजेपी के साथ जाना चाहता था, बीजेपी ने शायद कोल्ड शोल्डर दिखाया, बीजेपी ने बहुत बहुत ज्यादा गर्मजोशी नहीं दिखाई। ये बात सही है देवेंद्र? तो आप मुझे करेक्ट कर दीजिएगा।
जी सौरभ, सवाल दोहरा।
क्या क्या अकाली दल अकाली दल वापस एनडीए में आना चाहता है लेकिन बीजेपी इस बार बहुत कीन नहीं है?
सौ फीसदी सही है सौरभ, लेकिन वो अंतिम समय तक रहेगा कि नहीं रहेगा इस बात की संभावना कम नजर आ रही है।
ठीक
जो खबर है वो ये है कि सुखबीर सिंह बादल देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को तकरीबन दो महीने पहले मिले थे, जब वो लंदन गए थे। लंदन जाने से पहले लगभग 45 मिनट की मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात में उन्होंने ये बता दिया था कि दोनों दल अगर साथ आ जाएं तो वह दोनों के लिए भला है। और तब बीजेपी के अंदर जब बातचीत हुई तो बीजेपी के जो स्टेट के लीडर्स हैं उनका ये कहना था कि अभी हमें इंतज़ार करना चाहिए।
ठीक है।
सौरभ, जो पॉलिटिक्स समझ में आ रही है वो सिर्फ ये कि अकाली दल पर इंतज़ार का प्रेशर बना के शायद पहले का जो फॉर्मूला रहता था उस फॉर्मूले में बदलाव कराने की कोशिश होगी लोकसभा चुनाव में सीटों के हिसाब से भी और विधानसभा चुनाव में भी। बीजेपी कम से कम पाँच से छः सीटों पर चुनाव लड़ना चाहेगी और उसी लिहाज से अकाली दल को आनन फानन में ग्रीन सिग्नल नहीं दिया गया है। सौरभ।
जी जी ठीक है। वैसे जैसे ही ये खबर आई कि अकाली दल अब इंडिया अलायंस में आना चाहता है या उससे बातचीत हो रही है, तो कांग्रेस पार्टी के लीडर ने लीडर्स ने ये कहना शुरू किया कि अब तो अब तो कोई मतलब ही नहीं है कि अरविंद अरविंद केजरीवाल के साथ जाने का, अब तो अकाली दल भी हम हमारे साथ अगर आना चाह रहा है तो हमको दिल्ली और पंजाब की सारी सीटें लड़नी चाहिए, यहाँ अलायंस नहीं करना चाहिए।
देखिए, मैं तो इस बात को कह रहा हूं कि अगर नीतीश जी को जल्दी से संयोजक नहीं बना देंगे तो ये जो अलायंस है वो ऐसे भी छिन्न भिन्न हो जाने वाला है। इसको बहुत मैं गंभीरता से कह रहा हूं। अगर 31 अगस्त को नीतीश कुमार को संयोजक के तौर पर नहीं बना दिया गया तो ये अलायंस बचने वाला नहीं है।
हम्म
और इसमें जितने नेता हैं आप देखिए, सबका अपना अहंकार वो एकदम आसमान पे है, किसी का अहंकार किसी से कमजोर नहीं है। ये कौन कहां लड़ रहा है अभी मतलब इस शो के लिए जब आ रहा था तो मैंने खबर पढ़ी कि अब अखिलेश यादव कह रहे हैं कि भाई यूपी से सटी जो एमपी की सीट है वहां भी हम लड़ लेते हैं।
वो लड़ेंगे।
अब सोचिए जरा, जहां पर कांग्रेस एक एक सीट के लिए लड़ रही है, जुगाड़ कर रही है, वहां भी आप कह रहे हैं कि नहीं हम लड़ने चले जाएंगे। अच्छा, चूंकि वहां उनका एक विधायक कभी रहा है, एक दो सीटों पर उनका फर्क है, एक दो सीटों पर बसपा का फर्क है। मुझे लगता है कि अब इस अलायंस को सचमुच सोचना चाहिए कि ये अलायंस के तौर पर बढ़ने की मना स्थिति में है या अभी भी तीर तुक्का मनोविज्ञान मानसिक स्थिति इसी पर राजनीति कर रहे
अब जरा एक बात जो rahul gandhi को लेकर के है, rahul gandhi अब मुंबई में रोड शो करेंगे, ठीक है। अब वो रोड शो करेंगे तो फिर लोग कहेंगे कि इन्होंने तो मतलब आ, क्या स्टोल द शो, भाई अब वहां की वहां का सारा फोकस जो है उन पर हो जाएगा।
हैं। कर दिया नहीं, आप उसको देशज में कहिए खेल कर दिया।
नहीं नहीं नहीं, देखिए शादी, देखिए
खेल कर दिया उन्होंने मुंबई की बैठक में, जबकि होस्ट वहां पर उद्धव ठाकरे हैं।
उद्धव ठाकरे हैं, उद्धव ठाकरे।
जमघ जमघट कोई और लगाए और महफिल लूट के कोई और ले जाए, ऐसा संभव मन में जलन तो होगी, स्वाभाविक तौर पे है यदि महफिल।
लेकिन कांग्रेस ने फिर अपना इशारा साफ कर दिया है ना, मंशा साफ कर दी है कि हमारा हमारा नेता हमारा नेता चमकता रहना चाहिए, चाहे जगह किसी की भी हो, मंच किसी
लेकिन ये ये भी देखिए, ये भी देख
किसी की भी हो।
का भी हो।
देखिए वो तो देखिए rahul gandhi जिसे कहते हैं कांग्रेस पार्टी के अंदर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ सब भर दीजिए, लास्ट में खड़गे जी को आप रख दीजिए। वो दिखाने के लिए हैं, कांग्रेस पार्टी गांधी परिवार से बाहर नहीं निकल सकती है। नेतृत्व के तौर पे आप खड़गे जी को
नहीं सर, खड़गे जी को लेकर के बड़ी
नहीं
खड़गे जी को लेकर बड़ी बात चल रही है कि
गंभीरता से बातें हो रही हैं आजकल। खड़गे खड़गे जी ने कांग्रेस को कांग्रेस संवार दी है, कांग्रेस में एक सिस्टम बन गया है।
और वो एक ताकतवर नेता के तौर पर उभर कर आ रहे हैं कि मतलब ये नहीं है कि गांधी परिवार से नीचे कहीं जा रहे हैं।
और यह भी कहा जाता है कि उन अब की मतलब वो day to day day to day के लिए उनको नहीं जरूरत पड़ती है पूछने की हर बार बार।
आप जरा Congress Congress working कमेटी को आप देख लीजिए, जिससे जो नहीं नहीं नहीं, जो लोग कह रहे हैं कि बहुत ताकतवर होकर के वो निकल करके आए हैं, आप कांग्रेस की वर्किंग कमेटी को देख लीजिए और तब आपको पता लग जाएगा कि कांग्रेस की वर्किंग कमेटी में कौन-कौन लोग लाए गए हैं।
जी
एक दूसरी बात, दूसरी बात, जब राष्ट्रीय अध्यक्ष एक सांसद और गांधी परिवार के rahul gandhi जी के कुर्सी पर नहीं बैठता है, इंतजार करता है rahul gandhi बैठ जाए तब मैं बैठूं, वो स्थिति, देखिए
सहमत। हम्म।
नहीं, इस पर एक
लीडरशिप तो मन ही स्थिति की बात होती है।
नहीं नहीं, मनस्थिति ठीक है।
ठीक है, वो तो
एंड
नहीं
अलग बात है।
आप
मन सर वो मैं आपको बताऊं भी क्या क्या खबर चल रही है।
नहीं, मैं इस पे
मैंने भी एक लेख पढ़ा, एक संस्था के पॉलिटिकल एडिटर उन्होंने लिखा कि ये एक किताब आई है नहीं उसके बारे में कि rahul gandhi जी को अब एक किस्म से वो रोल ले लेना चाहिए, मतलब नहीं अब ये पद पद की राजनीति छोड़ दें, अब वो हाँ।
राजनीति से वैराग्य हो गया है।
मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार को उम्मीदवार बनूंगा, इनकार कर दें इस बात से कि मुझे प्रधानमंत्री बनना ही नहीं है, बनना ही नहीं है, मैं मैं आइडियोलॉजिकल आपका वो रहूंगा, कंपस गाइड बन करके रहूंगा।
प्रधानमंत्री पद मैं सौरभ, मैं इसमें ही बात गाइड रहूंगा। मैं यही बात कह रहा था कि हर्षवर्धन जी की बात मैं जोड़ दूं, जैसे
आप देखिए,
और मुख्य आप
त्रिपाठी जी ने जोड़ा कि संयोजक के तौर पे नीतीश कुमार जी को बना दें, नहीं तो ये टूट जाएगा। मैं कह रहा हूँ इसमें इस बात को भी जोड़ दें कि राहुल जी को खुले तौर पर जोरदार तरीके से कह देना चाहिए कि भाई मैं इस गठबंधन में या कहीं भी प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं हूं, तो उससे भी बहुत सारी चीजें सुलझेंगी।
नहीं हूं।
ये दो काम हो जाए, त्रिपाठी जी की बात तो माननी पड़ेगी इंडिया को।
आपने इतनी जोर से कहा जैसे आप चाहते ही नहीं कि राहुल जी प्रधानमंत्री बने।
नहीं बने चाहें नहीं, मैं कह रहा हूँ यदि इस गठबंधन को वो चाहते हैं कि नहीं चाहते, क्योंकि उन्होंने कई बार ये देखिए,
मैं तो कह रहा हूं आपका आप पता नहीं
नहीं नहीं नहीं नहीं नहीं,
नहीं मुझे लगता है कि कई बार उन्होंने मना किया। देखिए मनमोहन सिंह के वक्त में भी उन्होंने मना किया, इसलिए उनकी शंका करना मुझे कोई वाजिब नहीं लगता, और वो बार बार इस बात को टालते रहे। और आज भी देखें तो इस गठबंधन में सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस, नहीं तो लीडर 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 तो वो है ना पार्टी के, लीडर तो है ना वो पार्टी के।
सारी रैलियां वो कर रहे हैं, रोड शो करेंगे राहुल जी, और फिर आप कह रहे हैं कि राहुल जी जो है चेहरा नहीं है। हाँ,
देखिए लीडर और अध्यक्ष को फिर जोड़ेंगे तो फिर सब पार्टियों में इस बात पर बहस होगी।
मल्लिकार्जुन खड़गे जी का भी नाम चल रहा है प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के लिए।
हाँ तो अब वो क्या होगा बाद में गठबंधन, वो तो जब बहुमत हो जाएगा तब तय करेंगे ना।
देखिए मैं मैं इसमें मैं एक टिप्पणी मैं मैं एक टिप्पणी करना
हम्म, तो आप सब रा, रा, राहुल जी को आप वानप्रस्थ में डालना चाहते हैं,
वानप्रस्थ में नहीं, पार्टी को मजबूत करने के लिए
चाहता हूं।
नहीं नहीं, थोड़ा सा ये
उनको अब इस भूमिका में आना पड़ेगा।
ठीक है।
दो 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 एक छोटी सी टिप्पणी, जो ये तो पूरी श्रीमती सोनिया गांधी जी की जो पूरी राजनीतिक उपासना है उसी को ये ध्वस्त करने की बात करें।
अच्छा सर, मेरे पास टाइम बिल्कुल खत्म हो गया है। हम्म,
अपने पुत्र को पुत्र को उस जगह पर लाने के लिए प्रियंका गांधी वाड्रा तक को आगे नहीं बढ़ने दे
ठीक बात है।
ऐसी बातें होने लगी हैं लेकिन शॉर्ट में।
रहे।
नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, देखिए कैच 22 है, बिल्कुल कांग्रेस पार्टी के भीतर rahul gandhi ही नेता हैं, वही प्रधानमंत्री पद के दावेदार हैं, लेकिन उनको 19 से सबक मिल चुका है। सामने राहुल रहेंगे तो हमला बहुत होगा, मुश्किल होगी। राहुल किनारे चमकते रहें, बड़े होते रहें, अध्यक्ष अपना काम करता रहे, ये कांग्रेस की रणनीति है, उसी पर वो आगे भी बढ़ रही है।
आगे बढ़े।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।